नमस्कार, कैसे हैं आप? उम्मीद करता हूं आप सभी स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। बहुत ही बारीकी से ये वीडियो मैं आप सभी के लिए बना रहा हूं। फेफड़ों को कर देगा पूरे तरीके से साफ, फेफड़े में नहीं रहेगी किसी भी प्रकार की गंदगी। अगर आप इस तरह से अपने लंग्स को सेफ रखना चाहते हैं, मजबूत बनाना चाहते हैं, स्ट्रॉन्ग करना चाहते हैं और काफ़ी सारी बीमारियों से लंग्स को बचाना चाहते हैं, यानी फेफड़ों को बचाना चाहते हैं, तो इस वीडियो को बारीकी से समझिएगा। घरेलू चीज़ें मैं आप सभी को बताऊंगा, कुछ नहीं आपको बाहर से खरीदना है, सारी चीज़ें आपके घर में, आपके किचन में अवेलेबल हैं। बहुत आसान तरीके से आप घर पर बना करके इस नुस्खे को घर पर अपने लंग्स को मजबूत बना सकते हैं, लंग्स को साफ कर सकते हैं, लंग्स को डिटॉक्सिफिकेशन कर सकते हैं, लंग्स का डिटॉक्स कर सकते हैं। तो कौन से ऐसे नुस्खे हैं जिन्हें समझना बहुत ज़्यादा बेहद ज़रूरी है हम सभी के लिए। अगर आपके लंग्स बहुत जल्दी खराब होने की कगार पर हैं, कैसे पता लगेगा, आगे समझेंगे। अगर आपको बार-बार लंग्स का इन्फेक्शन होता है, cough cold, common cough cold होता है, बार-बार छींकें आती हैं, एलर्जी होती है या खांसी आ रहती है आपको लंबे समय तक और वो ठीक हो जाती है, फिर से आ जाती है, तो ऐसे सिचुएशन में भी आप अपने लंग्स को डिटॉक्स कर सकते हैं, lungs ko saaf कर सकते हैं। बहुत ही कमाल की चीज़ें इस वीडियो में हम सीखेंगे। लंग्स को ख़राब होने में ज़्यादा वक्त नहीं लगता है, लेकिन अगर कोई क्रॉनिक कंडीशन है तो थोड़ा वक्त लगता है। लेकिन ऐसी कोई सिचुएशन जो अभी सिचुएशन चल रही है, जैसे पैंडेमिक है, कोरोना जैसे इन्फेक्शंस हैं, ये लंग्स को 24 घंटे में ही डैमेज कर देता है। मैं आपको डरा नहीं रहा हूँ, हकीकत बता रहा हूँ। ये केस हमारे सामने आया, केवल और केवल 2 दिन के अंदर उस लेडी के फेफड़े पूरे तरीके से डैमेज हो चुके थे। टेस्ट नॉर्मल आ रहे थे, कोई ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं थी, लेकिन अचानक से उनको सांस लेने में तकलीफ हुई, ब्रीथलेसनेस हुआ और उनका जब सिटी कराया तो उनके लंग्स जो थे वो 60 टू 80% डैमेज हो चुके थे। आप सोचने वाली बात है। तो हमें लंग्स को मजबूत रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और ये रिसेंटली का केस है। तो lungs ko saaf करने के लिए जो घरेलू चीज़ें हम समझेंगे इस वीडियो में बहुत ही कमाल की हैं। कुछ नहीं करना है आपको, कुछ घरेलू चीज़ों से आप अपने जूस को बना सकते हैं। सबसे पहले समझ लेते हैं फेफड़े खराब होने के लक्षण क्या होते हैं। अगर हमें ब्रीथलेसनेस हो रहा है, यानी कि जल्दी जल्दी सांस ले रहे हैं, डिफिकल्टी इन ब्रीदिंग हो रहा है, यानी सांस लेने में तकलीफ हो रहा है, ऑक्सीजन का लेवल कम जा रहा है, यानी SpO2 level जो होता है वो कम जा रहा है, 94 से नीचे आ रहा है, अगर किसी मरीज को चलने फिरने में थोड़ी बहुत चल, चलता है फिरता है मरीज और उसको बहुत ज़्यादा समस्या होती है, तो ऐसे सिचुएशन में भी ये लंग्स डैमेज खराब होने के चांसेस सिम्टम्स होते हैं। लंबे समय तक खांसी रहना, बार बार कफ, कॉमन कफ कोल्ड होना, एलर्जी होना, बार बार बलगम होते रहना, बनते रहना, ये सारे सिम्टम्स जो होते हैं लंग्स के खराब होने के सिम्टम्स हमें दिखाई देते हैं। अब इसे हमें बचाना कैसे है, क्योंकि लंग्स को बचाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। कैसे हम इन लंग्स को बचा सकते हैं डैमेज होने से, और लंग्स को बचाना हमारी सबसे बड़ी प्रायोरिटी है। लंग्स हमारे एनवायरनमेंट के कांटेक्ट में सबसे ज़्यादा रहते हैं, क्योंकि जो हवा हम ले रहे हैं वो डायरेक्ट हमारे लंग्स के अंदर जा रहा है और लंग्स से सीधा हवा हमारे एनवायरनमेंट में आ रहा है। तो लंग्स को बचाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। अब आपको करना क्या है, कुछ बेसिक चीज़ें, घरेलू चीज़ें, खाने की चीज़ें किचन में से आपको एक एक करके उठानी है और आपको एक जूस बनाना है। जूस कैसे बनाना है, यानी कि एक ड्रिंक बनानी है, ऐसे समझ लीजिएगा। सबसे पहले आप केवल 250 ml पानी ले लीजिएगा। 250 ml पानी में आपको डालना है वन थर्ड हल्दी, हल्दी पाउडर जिसे हम टर्मरिक कहते हैं। इसके अंदर हमें ऐड करना है 10 से लेकर के 12 पत्ते तुलसी के, और इसके साथ में हमें डालना है ब्लैक पेपर, और इस जूस में हमें मिक्स करना है थोड़ा सा जिंजर यानी कि अदरक। और अगर इसके साथ में अगर आपको मिल जाता है यूकेलिप्टस ऑयल तो वो हमें बाद में यूज करना है। अब इसे यूज कैसे करना है, इन सारी चीज़ों को ऐड करके हमें थोड़ी देर के लिए इसे बॉईल करना है, यानी गर्म करना है। जब इसमें अच्छा उबाल आ जाए उसके बाद में हमें इसके अंदर एक टीस्पून यानी एक छोटा जो चम्मच होता है वो हमें डालना है नमक यानी साल्ट। अब हम एक बार रिपीट कर लेते हैं क्या-क्या चीज़ें हमें डालनी है। 250 ml water में आपको 10 से 12 बूंदें तुलसी के पत्ते डालने हैं, 7 से 8 आपको ब्लैक पेपर डालना है, इसके साथ में आपको वन थर्ड जो है हल्दी पाउडर लेना है, टर्मरिक जिसे हम कहते हैं, आधा इंच का टुकड़ा अदरक का डालना है, जिंजर जिसे हम कहते हैं, और इसे हम अच्छे तरीके से बॉईल कर लेंगे। जब इसे बॉईल कर लेंगे तो इसमें स्टीम बनेगी और आप इस स्टीम को तौलिया ढक करके आसानी से ले सकते हैं और ये जब लंग्स के अंदर जाएगा, कोंकास नाक से होते हुए लंग्स के अंदर जाएगा तो नाक में जमा हुआ बलगम बहुत जल्दी ठीक हो जाएगा, खांसी में बहुत जल्दी आराम मिल जाएगा, लंग्स की इम्यूनिटी बढ़ेगी, लंग्स के अंदर जो इन्फेक्शन है वो धीरे धीरे बहुत जल्दी से खत्म हो जाएगा, लंग्स हमारे स्ट्रांग हो जाएंगे, लंग्स हमारे मजबूत हो जाएंगे। ये घरेलू नुस्खा आपको घर पर करना है। अब इसके दो फायदे हैं। इसे ठंडा कर लीजिएगा, ठंडा करने के बाद में आपको इसमें मिलाना है आधा चम्मच शहद। अगर आप शहद नहीं मिलता है आपको तो कोई बात नहीं, और अगर आपको अवेलेबल हो जाता है तो आधा चम्मच आपको, या फिर एक चम्मच, एक टीस्पून जो नॉर्मल टीस्पून हमारा छोटा वाला होता है उसे या तो आधा चम्मच या फिर एक चम्मच आपको उसमें क्या मिक्स कर देना है, शहद, और आप इसे गटक जाएं, यानी कि पी जाएं। गटकने का मतलब होता है पीना। आप इसे जैसे पिएंगे तो आप देखेंगे लंग्स के अंदर जो धीरे-धीरे इन्फेक्शन हो रहा था वो पूरी तरीके से ठीक हो जाएगा। रेस्पिरेटरी के जो इन्फेक्शंस थे वो धीरे-धीरे ठीक हो जाएंगे। दोनों चीज़ें आपको करनी है। जब ये गर्म होके आप इसे हटाएंगे, यानी कि गैस से हटाएंगे, तब आपको इसकी स्टीमिंग लेनी है और उसके बाद में आपको इसे यूज करना है, पानी पी लेना है, यानी कि शहद डाल के आपको पी लेना है। महीने में एक बार कीजिएगा, कोई साइड इफेक्ट्स नहीं है, कोई आपको परेशानी नहीं करेगा, टोटली घरेलू है, कहीं से कोई बाहर से चीज़ आपको खरीदनी नहीं है। ठीक है, ये छोटी-छोटी चीज़ें सबके घर में होती हैं, ये सारी चीज़ें करनी है। अब मैंने आपको बताया था यूकेलिप्टस ऑयल के बारे में, तो याद रखें अगर आप इसमें यूकेलिप्टस ऑयल मिला रहे हैं तो आपको इसको ड्रिंक नहीं करना है, पीना नहीं है, इस बात को आप याद रखें। तो केवल स्टीमिंग लें, यानी कि जब आप स्टीमिंग ले रहे हैं तो उसमें पाँच छः ड्रॉप्स जो हैं यूकेलिप्टस ऑयल की डाल लें और आप उसकी स्टीमिंग लें, तो लंग्स के अंदर बहुत जल्दी इन्फेक्शन ठीक हो जाएगा और आप आसानी से अपने लंग्स को मजबूत बना सकते हैं। लंग्स डिटॉक्स हो जाएंगे, लंग्स डिटॉक्सिफिकेशन हो जाएगा, lungs की सफाई हो जाएगी, लंग्स मजबूत हो जाएंगे और लंग्स बीमारियों को बहुत पीछे छोड़ देंगे। अगर इस तरह की वीडियोस और देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाल बटन दबाकर वीडियो को लाइक ज़रूर करें, कुछ पूछना चाहे तो कमेंट करें, हमसे जल्दी से जल्दी जुड़ते जाएं और हेल्थ से रिलेटेड इसी तरह की वीडियोस देखते जाएं। नमस्कार, thanks for watching, फिर मिलते हैं इसी तरह की वीडियो में। जय हिंद।